नमस्कार दोस्तों, सबसे पहले आप लोग ये पीली पीली सरसों से भरी हुई जो ये खेत है तो आप उसकी सुंदरता देखिए। और ये तो फाल्गुन के आने की आहट दिखाई दे रही है। और अब मैं आपको ये बताऊंगा कि इस महीने में हमें कौन-कौन सी सब्ज़ी लगा लेनी चाहिए। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आप लोग धनिया के बारे में आप देखें कि कैसे मैंने इसको लगाया है, और आप भी लगा सकते हैं इसको इसी तरह से। और धनिया लगाना बहुत ही आसान है। तो धनिया के बीज को आप दो टुकड़ों में करके और अच्छी मिट्टी बना करके लगा दें। और इस समय सीजन जो है धनिए का है, तो बढ़िया फ्रेश और खुशबू खुशबूदार धनिया आपको मिलेगी। और दूसरी चीज़ ये दिखाई दे रही है आपको, शलजम है। तो शलजम का सीजन सितंबर अक्टूबर से स्टार्ट होकर के शुरू हो जाता है। अक्टूबर में लगा सकते हैं, उसके बाद आप मार्च अप्रैल तक लगा सकते हैं। तो आपको ये बहुत ही स्वास्थ्यवर्धक ये सब्जी होती है और इसका सलाद भी बनता है, इसका लोग जूस भी पीते हैं और इसकी पत्तियों का साग भी बनता है। तो ये आ, आ, बहुत ही फ़ायदेमंद चीज़ है, तो इसको तो अपने गार्डन में ज़रूर लगा लेना चाहिए और बड़ा ही टेस्टी होता है दोस्तों। और अगली चीज़ जो हम लोग बड़े आराम से अपने टेरेस पे लगा सकते हैं वो है मिर्च। तो मिर्च की क्या करनी चाहिए कि आप सूखे बीज इसके या तो हाइब्रिड बीज खरीद लें मार्केट से, और या तो घर में जो लाल मिर्च होता है सूखा उसको आप मिट्टी में छींट दें। तो आप देखेंगे कि जल्दी ही मुश्किल से आठ दस दिन के अंदर आपको छोटे छोटे पौधे दिखाई देंगे। फिर उन पौधों को आप गमलों में ट्रांसफ़र कर दें और अपने घर की मिर्च का आनंद लें। और ये सीजन चल रहा है तो मिर्च का भी समय तो बरसात से ही शुरू हो जाता है। मिर्च बरसात में ही लगा लेनी चाहिए, लेकिन अभी इसका सीजन बिल्कुल चल रहा है, अभी आप इसको लगा सकते हैं। आ, इसके बीज आप छींट छींट दें। और दूसरी चीज़ आप देख रहे हैं दोस्तों, ये है प्याज। तो प्याज भी बीज से आप यही समय है, और प्याज वैसे दिसंबर से लगाना शुरू कर देते हैं लोग, तो आप इसको लगा लें। और घर में जो है प्याज के जो उसका जो साग होता है वो बड़ा टेस्टी होता है, उसको लगाकर आप उसका एंजॉय कर सकते हैं। और इसको आप मार्केट में जो प्याज मिलता है आजकल, प्याज में ही साग जैसा निकला रहता है, तो आप उसको कट करके यूज करके और उसका वो जो नीचे वाला जड़ वाला पार्ट है उसको लगा सकते हैं। दोस्तों ये सामने आप लोग लहसुन देखिए, लहसुन का भी समय अभी भी है, आप लहसुन लगा सकते हैं। लहसुन की कलियां जो हैं उसको मिट्टी में लगाइए और इसकी पत्तियों का एंजॉय कीजिए।
और ये देखिए, इसको आप जितनी बार कट करते रहेंगे नीचे से पत्तियाँ आपको मिलती रहेंगी और उस पत्तियों का एंजॉय आप कर सकते हैं फ्रेंड्स। और अगली चीज़ जो आप इस मौसम में लगा सकते हैं जनवरी फरवरी के महीने में, वो है पालक। पालक जो है ये तो आ, एक तरह से पूरे साल भर लगाई जाती है, लेकिन ठंड के पालक का क्या कहना, ठंड की पालक, ठंडी के समय में जो पालक होता है वो बहुत ही स्वास्थ्यप्रद होता है, सीजनल चीज़ है और अपने घर के लगाए हुए पालक का टेस्ट बिल्कुल अलग होता है। तो इस तरह से आप आप देख ही रहे हैं, इसका इन जितने भी वीडियो ये सब्जियां आप देख रहे हैं सबके वीडियो भी मैं अलग से डालता रहता हूं, तो आप मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। दोस्तों ये देखिए, ये पालक इतना बड़ा बड़ा हो गया है और ये बहुत ही टेस्टी, यानी मार्केट के पालक से बिल्कुल अलग टेस्ट इसका होता है, क्योंकि इसमें कोई भी केमिकल जो है फर्टिलाइज़र हम लोग नहीं डालते हैं। बस घर में जो किचन वेस्टेज है उससे बने हुए फर्टिलाइज़र या नीम खली, सरसों खली, बस यही सब डालते हैं फ्रेंड्स। अब अगली चीज़ जो आप देख रहे हैं जो ठंड के महीने में बहुत ही डिमांडिंग में होती है वो है बैगन। तो बैगन की जो है लंबी और गोल वाली दोनों किस्में आप इस समय लगा सकते हैं। अभी भी समय है, इसको आप लगा सकते हैं। आप इसके बीज छिड़क करके पौधे तैयार कर लें और या तो मार्केट से बैगन के नए पौधे ले आएँ और आप इसको लगा सकते हैं। ये गर्मी भर चलता है और बरसात में भी लगाया जाता है, लेकिन बरसात में जो इसके लगाने की शुरुआत होती है वो ठंड के लिए होती है, ठंडी के सीजन के लिए। तो फ्रेंड्स ये देखिए, अभी इसको मैंने दिसंबर में लगाया था, तो अब ये इतना बड़ा हो गया है और फ्रूटिंग देने लगा है। तो अभी आप जो है, आजकल ठंड बहुत तेज़ पड़ रही है, इसलिए थोड़ा पौधों में ग्रोथ रुक सी गई है। और दोस्तों ये जो अगली चीज़ है आप आप लगा सकते हैं इस समय, वो है लौकी। तो लौकी जो है ये बीज से आप बीज को पानी में पहले भिगो करके रख दें, जब उसमें जर्मिनेशन हो जाए तो आप इसको, इसका जो पौधा, छोटा पौधा है उसको किसी अच्छे बड़े कंटेनर में ट्रांसफ़र करें, क्योंकि बड़े कंटेनर में ट्रांसफ़र करेंगे तभी उसमें से आपको फ्रूटिंग मिल पाएगी, वरना नहीं मिल पाएगी। छोटे प्लांट, छोटा जो गमला होता है या छोटा पॉट होता है उसमें लौकी का पौधा तो हो जाएगा, लेकिन ये जो है फ्रूटिंग नहीं कर पाएगा इसको, क्योंकि ये फ्रूटिंग वाला है प्लांट है, इसलिए क्योंकि ये बेल होती है तो बेल के लिए थोड़ा सा बड़ा वाला गमला चाहिए। तो आप लोग देख रहे हैं कि हमारे इसमें अब छोटी छोटी फलियां आने लगी हैं, छोटे छोटे फल आने लगे हैं। तो इसमें कुछ फल को मैं रखूँगा, बाकी को हटा दूंगा, क्योंकि सभी को रखूँगा तो किसी का भी ग्रोथ नहीं हो पाएगा। तो दोस्तों अभी सीजन है लौकी लगाने का, तो लौकी आप बड़े आराम से आ, कोई बोरा हो आपके पास, बड़ा बोरा हो तो उसमें आ, ये सब्जियों के छिलके वगैरह डाल करके और मिट्टी वगैरह डाल करके रख दीजिए और 10 दिन के बाद उसमें आ, जो जर्मिनेट हुआ पौधा है उसको आप लगा दीजिए। और बोरे में बहुत ही सक्सेसफुल ये रहता है, क्योंकि वो बोरे का बोरे का जो साइज होता है वो बड़ा होता है और इसकी जड़ें जो है गहराई में जाती हैं। तो आप इसको बड़े कंटेनर में या तो लगाएँ या तो बोरा में लगाएँ। और दोस्तों ये है सेम की फलियाँ इस समय तोड़ने लायक हो गई हैं, लेकिन ये जाड़े के समय में ये नहीं लगाया जाता है। आप इसको बरसात के समय में ही लगा सकते हैं। जाड़े के समय में तो इसकी तोड़ाई होती है, अभी इसके बीज लगाने का समय नहीं है। तो ये देखिए इतना बड़ा अभी खूब फ्रूटिंग इसमें निकल रही है और फ्लावरिंग की बहुत सुंदर लगती है। और दोस्तों मटर भी इस समय लगा सकते हैं आप। अभी मटर मटर जो है अगैती वाली मटर जो होती है वो लगाई जा चुकी है और जो बाद में लगाई जाती है मटर, यानी जिसको पिछौती मटर कहा जाता है, तो वो बाद वाली मटर जो है उसको आप लगा सकते हैं। इसी प्रकार से आप चना का, चना भी बो सकते हैं। चना बहुत आराम से सक्सेसफुली ये जर्मिनेट हो जाता है और ठंड के महीने में इसको लगाया जाता है। कोई भी ठंड जैसे दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च तक आप लगा सकते हैं। और इसके जो साग होता है इसका स्वाद आप ले सकते हैं, टेस्ट ले सकते हैं। किसी बड़े छिछले बोरे में इसको लगाएँ या बड़े छिछले कंटेनर में लगाएँ। फ्रेंड्स अगली चीज़ जो आप जनवरी, फरवरी अभी आने वाले जो महीने हैं उसमें आप लगा सकते हैं। तो अभी जनवरी में आप इसको लगाएं, टमाटर है ये। तो टमाटर को आप कई तरह से लगा सकते हैं। जैसे पका हुआ कोई टमाटर हो तो उसको मिट्टी में निचोड़ दीजिए तो आपको ढेर सारे पौधे मिल जाएंगे। और अगर बढ़िया हाइब्रिड वाला टमाटर आप लाना लगाना चाहते हैं तो आप मार्केट से इसका बीज ले आइए, थोड़ा सा दो चार रुपए में आपको ढेर सारा बीज मिल जाएगा, हाइब्रिड बीज। तो उसको आप ले आकर के इस तरह से पहले जर्मिनेट कर लें, किसी छोटे कप में जर्मिनेट कर लेना चाहिए। आप लोग देख रहे हैं कि मैंने छोटे कप में इसको जर्मिनेट किया है। और फिर इसके बाद इसको छोटे-छोटे जो पॉलीथीन के बैग होते हैं उसमें मैं लगा दूंगा। दोस्तों टमाटर के लिए बहुत बड़े बैग की ज़रूरत नहीं होती है, लेकिन जो मिट्टी हो वो पौष्टिक होनी चाहिए। तो मिट्टी के लिए आप फिफ्टी परसेंट गोबर ज़रूर, गोबर की जो खाद होती है उसको आप ज़रूर मिट्टी में मिला करके रखें और इसके लिए रेतीली मिट्टी होनी चाहिए। तो फ्रेंड्स अपने घर के टमाटर का स्वाद बिल्कुल अलग होता है। अगर आप, आपने लगाया होगा टमाटर तो आपको पता चला होगा, जानते होंगे आप कि कितना बिल्कुल अलग टेस्ट होता है इसका। तो ये टमाटर लगाना इस समय बहुत आसान है। इसको इस जनवरी के महीने में आप बड़े आराम से लगा सकते हैं और जनवरी ही नहीं फरवरी, मार्च आगे भी लगा सकते हैं और गर्मियों में भी इसको लगाया जाता है। तो एक तरह से ये साल भर लगाया जाने वाला प्लांट है, लेकिन ठंड के महीने में टमाटर जो है सबसे अच्छा माना जाता है ठंड के महीनों का टमाटर, और वो स्वास्थ्य के लिए भी उत्तम है। तो आप इस तरह से, जैसे कि मैंने बताया है कि पहले उसकी सैपलिंग तैयार कर लें बीज से, और उसके बाद उसको जब उस छोटे-छोटे पौधे हो जाएं तो उसको किसी बड़े कंटेनर में ट्रांसफ़र कर दें। और आप, अगर आपके पास ग्रो बैग्स हों तो ग्रो बैग्स में भी लगा सकते हैं, बड़े सक्सेसफुली ये लग जाता है।
तो आजकल तो इसकी तोड़ाई हो रही है घर में तो इसको हम लोग थोड़ा थोड़ा करके निकालते हैं और बहुत ही टेस्टी होता है इस अपने घर का टमाटर। दो चार पाँच डेली निकलता है। और फ्रेंड्स, अब आपको बताता हूँ कि मूली जो है, मूली अभी सीज़न चल रहा है, मूली भी आप लगा सकते हैं। ठंड के महीने में मूली का सीज़न जो है तो सितंबर से स्टार्ट हो जाता है और आगे जो है मार्च तक आप मूली ठंड वाली यानी जाड़े के समय वाली मूली आप ये देखिए, ये बीज है, इसको मैंने मार्केट से ख़रीदा था। तो इसको, इसके बीज पहले रेती अच्छी जो भुरभुरी मिट्टी होती है जिसमें 50 परसेंट के आसपास गोबर मिला हुआ हो तो आप उसको अच्छी तरह तैयार करके थोड़ा सा नीम खली ज़रूर मिला लें और नीम खली मिला करके और इसको मिट्टी तैयार करके और इस तरह से बीज छिड़क दें। जब बीज आप छिड़केंगे तो इसमें जर्मिनेशन ढेर सारे पौधों का होगा तो आप इसमें कुछ पौधों को निकाल बाहर करें, क्योंकि सबको रखेंगे ना तो जो नीचे जो है इसकी जड़ बनेगी, यानी जो मूली जिसको हम खाते हैं तो वो ठीक से नहीं डेवलप हो पाएगी। तो इसके सारे पौधे आप न रखें। और ये देखिए, बीज छिड़क करके मैंने लगभग आधी इंच मोटी तक की मिट्टी को बिछा दिया है और इसके बाद इसमें वाटरिंग कर दूंगा। तो ये देखिए, इसको बौछार के माध्यम से इसकी वाटरिंग करनी चाहिए और बौछार के माध्यम से करने से क्या होता है ना कि मिट्टी ये डिस्टर्ब नहीं होती है। अभी देखिए, ये दूसरे पॉट में से मैं इसको आप, ये देखिए इतना बड़ा बड़ा हो गया है, ये मूली है। तो अभी आजकल मैंने इसको लगाया भी है और इसकी हार्वेस्टिंग भी किया है, तो इसको हार्वेस्टिंग करते हुए आपको दिखा रहा हूँ। इधर ठंड इतनी तेज़ पड़ी कि छत पर की जो पत्तियां हैं वो बिल्कुल उनमें अच्छी तरह डेवलपमेंट नहीं हुआ। और खेतों की बात अलग होती है, खेतों में जो है उसमें केमिकल फर्टिलाइज़र वगैरह का यूज किया जाता है तो बड़ी-बड़ी पत्तियां हो जाती हैं। तो इधर लंबे समय से धूप नहीं निकली, इसकी वजह से पत्तियां काफ़ी पीली हो गईं। तो मूली अच्छी खासी डेवलप हुई है, तो इसको निकाल ले रहा हूँ, आप लोग देखिए दोस्तों। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो जो मैंने बताया है कि जनवरी के महीने में आप कौन-कौन सी सब्जियां लगा सकते हैं, अभी जनवरी बीतने में अभी दस दिन लगभग है, तो आप इन सब जो कॉमन सब्जियां हैं उनको आप लगा सकते हैं अपने टेरेस पर, अपने किचन गार्डन में, और इन सब्जियों के फ्रेशनेस का आनंद ले सकते हैं। और इस समय आप सरसों भी लगा सकते हैं। सरसों का सीज़न हालांकि अभी थोड़ा सा लेट हो गया है, लेकिन अभी भी समय है, ठंड का महीना अभी भी चल रहा है, जनवरी का महीना है, तो आप लगा सकते हैं। बस आप देखेंगे कि मार्च तक आपके गार्डन में खूब ढेर सारी सरसों की फसल फल, फली के साथ आ जाएगी। तो दोस्तों, वीडियो कैसा रहा प्लीज़ कमेंट ज़रूर करें। आशा है कि वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा आपको। तो दोस्तों, मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए happy gardening, thanks for watching.